पुल दोस्तो एक नेपाली यूट्यूबर जो कि नेपाल से साइकल पर निकला भारत भ्रमन के लिए और किद्यानाद बद्रिनाद के दर्शन करने के लिए वो भी साइकल पर उसने साइकल पर भारत और नेपाल का फ्लाग लगा रखा था और उसके साथ भारत में कुछ गलत हुआ जिसके कारण उसके आँखों में आसु आगे इनको लेकर मशूर कोमेडियन भारती ने भी एक रियाक्शन दिया देख रही थी एक लड़का है जो नेपाल से आया है जो साइकल पर यात्रा कर रहा है यह देखिए यह देखते कि क्या इस नेपाली लड़के के साथ बुरा हुआ भारत में और ऐसा नहीं होना चाहिए था जितनी वीडियो उस नेपाली बॉय ने डाल रखी थी उससे हम ल शेशन होती है नेपाल के उस 20 साल के राइडर को उन होटल वाले भाईया ने पश्पतिनाथ के दर्शन पर बात की आप खुछ सुनिये और इस क्रिप में आप देख सकते हैं वो सटन से ही उससे भरे टोन में बोलता है और बोलता है इसको बंद कर और यहां बैट जोगी काफी धमकी भरे लैजे में लगता है अब इससे वो 21 साल का नेपाल युगत थोड़ा डर सा जाता है और इतनी छोटी उमर में शायद कोई भी डर जाया है जबकि वो अकेले ट्रवल कर रहा हूँ इसलिए वो वहां से जाने को बोलता है लेकिन फिर उसको बुलाया जाता है ओई इधार आ और बैठने के लिए अब इस पूरे सिनारियो में इस आदमी का टून काफी गलत लगता है जो कि धमकी भरा लगता है यह आदमी किसी को फोर्स नहीं कर सकता कि वो यहां पर आकर बैठे यह तो किसी के साथ भी जबरदस्ती है हाला कि इस आदमी की यह प्रॉपर्टी थी जहां पर रिकॉर्डिंग के लिए वो मना कर सकता था पर यहां पर कंसर्ण यह थे कि 21 साल के उस नेपाली लड़के के लिए यह शायद और ज्यादा डरामना भी हो जाता क्योंकि अगर यह रिकॉर्डिंग नहीं चलती तो उसक साथ कुछ भी हो सकता था और अगर इस ओनर को सच में रिकॉर्डिंग से पहले ही नॉर्मल प्रॉब्लम होती तो इसने पहले ही अपनी प्लेस पे लिखके लगा दिया होता यू कांट रिकॉर्ड अट माइं प्लेस यहां पर देखने को यह मिलता है कि वह प्रॉपर बात क में बोल रहा था और शायद अगर कैमरा ओन ना होता तो उसकी पूरी ही टोन चेंज होती साथी साथ लड़के के पास भी कोई पूफ नहीं होता चलिए उसके बाद का इंसिडेंट देखते हैं यहां पर इस लड़के ने इस प्रॉपर्टी को छोड़ दिया और बाहर निकाला है लेकिन फिर भी यह लूग उसका पीछा नहीं छोड़ रहे थे रोड़ पर आके he is free to record क्योंकि एक पब्लिक प्लेस पर है और वहां पर उसको recording करने से शायदी कोई रोख सकता है पर फिर भी यह आदमी आता है फिर बोलता है गलत तोन में गलत तरीके से फोन बंद कर क्योंकि वो लड़का फोन पर recording कर रहा होता है इवेंट जब वो पब्लिक प्लेस पर एक रोड़ पर है तब उसका क्यामरा बंद करवाने की कोशिश करता है लेकिन वो लड़का समझदार था उसने फोन बंद नहीं किया और कहा कि भाईया मैं फोन बंद क्यों करूँ अभी आदमी लगातार इस लड़के से पूछने लगा आइडी दिखा फीजिकल फॉर्म में बट उसने और डिजिटल फॉर्म में आइडी दिखा दी थी पर फिर भी यह आदमी इसके पीछे पढ़ा था कि मुझे फिसकल फॉर्म में आइडी देखने था अब दुनिया में ऐसा कौन सा रेश्टरॉन है जहां पर आप खाना खाते हो और अपनी आईडी दिखाते हो और मालो आपने दिखा भी दिया डिजिटल फॉर्म में तो उसको फिजिकल फॉर्म में चाहिए तो भाई तुम इंट्रुगेट करने वाले और प्रेशर डालने वाले होते कौन हो यह काम पुलिस का है सिक्यूरिटी इसका है आप खुद कोई अथार्टी नहीं हो आप किसी को मॉलेस्ट नहीं कर सकते हो और अगर आपको इतना ही कोई सस्पीसियस लगता है तो आप पुलिस को कॉल करो और उनको बुलाके उन चीजों को क्लियर करो पर इसके दिमाग में किस तरह का जहर भरा हुआ है चैके लो गूबर भरा हुआ है जुकि एक 21 साल के लड़के पर निकल रहा है अथार्टी दिखा रहा है वो भी कोई लिमीट में नहीं यह 21 साल का लड़का जो की कैमरा लिया है लगातार व्लॉग बना रहा है आपसे बात कर रहा है सिर्फ साइकल चला के आया है साथ उसके पास सामान तक नहीं है वो आपको सस्पीशियस लगता है तो यह आदमी इस लड़के से बोलता है कि फोटो दिखा पहस्पतिनात की लड़का बोलता है कि अपपने फोन पर देख सकते हो क्योंकि वो यूट्यूब मार यह नहीं रख़ः है लेकिन वो उसका जवाब देता है कि उसके पास जो फोन था पुराना वो उसका खो चुका है तो उसके पास currently वो फोटोज नहीं है गैलरीज में लेकिन वो इस चीज को मना नहीं करता है कि आप देख सकते हो लेकिन फिर भी वो शक्स को बहुत चिल लगी होती है कि उसको उसक की फोटो देखने वाला इस आदमी को अगर कल को कहा जाए कि अपने घर परिवार की फोटो देखाओ तो क्या यह दिखाएगा किसी रैंडम रोड पर चलने वाले को नहीं दिखाएगा क्या आप दिखाओगे कभी नहीं दिखाओगे तो हूद हैल आई यू तो आसक इट पर दो लड़का उसके शॉप के पास जाता है कि यह लोग ही नहीं बुलाते हैं तो मुझे नहीं पता पुलिस लेकिन आती नहीं लड़के ने दिखाओगे तू लड़का फिर वहां से साइकल ड्राइव करके नीचे जाता है और उसकी आखों में लगातार आसू रहते हैं आसपास के लोग उसको देखते हैं फिर वो अपनी इस बात को लोगों को बताता है जिसके बाद लोग उसका सपोर्ट करते हैं बहुत सारे लोगों ने अपनी गाड़िया रोकी और जो कॉमन लोग थे उन्होंने हेल्प की फिर वहां पर लेटरिली पुलिस को बुलाया जाता है और पुलिस आती है पूरी बाते होती है कि उसके साथ क्या वह आप अपने साथ जो भी हुआ वो पूरा उस पुलिसमेन को प्ताते हैं और उसके बाद पुलिस में उसको पूरी तरीके से सपोर्ट करते हैं आप अप्यों इठेते ..... के लेवर कपे काई पास में का आइप में पास में सुछाना वे ख में घिलाया वे इट नहीं पिया ता मुझे नहीं पॉट लेगा दिया और सबकुस में ने देखा दिया और कि दिए तो और उसके बाद ना उसके बाद पॉलिसमंन इस लड़के को पुलिस टेशन में ही रखते हैं और उस आदमी को कॉल किया जाता उसको बुलाया जाता है। और उससे एक fine भी भराया जाता है, जैसा कहना था उस लड़के का और पुलिस के लोगों का, तो add then उस लड़के के साथ अच्छा ही हुआ, और मैं salute करना चाहूँगा उत्राखंड के पुलिस officers का जिन्हों ने समय रहते और अच्छे तरीके से इस situation को handle किया, उस लड़के में वापस एक विश्वास दिलाया, कि you are safe, आपके साथ सारे ही लोग है, अगर एक आदमी खराब होता है, तो बहुत सारे लोग अच्छे भी हैं उस लड़के में वापस एक विश्वास दिलाया, कि you are safe, आपके साथ सारे ही लोग है, अगर एक आदमी खराब होता है, तो बहुत सारे लोग अच्छे भी हैं तो इसी जूस के साथ उस लड़के में एक वापस फिर से विश्वास आता है, उस लड़के को पुलिस वाले ही जगह दिलवाते हैं राद गुजारने की और उसके बाद as usual चीजे हो जाती है, दोसों इसको लेकर कॉमेडियन भारती ने भी एक वीडियो में अपना जवाब दिया था, जो कि आप लोग देख सकते हो. आपका बैठे बैठे लोग करवा रहे हैं, फूटो की चुवा रहे हैं आपसे, बहुत लोग हैं जो प्यार करते हैं आपको और आपका बहुत स्वाज़त है भारत में, आप भारत भूनिए, बहुत अच्छे लोग हैं, मुझे यकीन हैं कि जब आप वापीस नेपाल आपको क्या लगता है कि इस पर क्या गलती है और आप क्या कहना चाहते हो अपने बातों को आप comment box के जरीए मुझ तक पहुंचा सकते हो और दुनिया तक पहुंचा सकते हो तो please comment in the comment box इस 21 साल के नेपाली यूवक के लिए और इस पूरी situation के लिए आपकी क्या है इस पर रहा ह तो बताईएगा comment box में धन्यवाद एनाइनूज